बारिश ने जहां उमस भरी गर्मी से राहत दी है, वहीं सरकार की कार्यशैली पर कई सवाल खड़े किए हैं। ये तस्वीरें गुरुग्राम की है, जहां 2 घंटे की मूसलाधार बारिश ने एक बार फिर नगर निगम और सरकारी दावों की पोल खोलकर रख दी है। 2 घंटे हुई बारिश से गुरुग्राम फिर पानी पानी हो गया। बारिश के पानी की निकासी न होने से लोग बेहद परेशान हो रहे हैं। लोगों को आवाजाही में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
बहुत परेशानी होती है सर, ये रोज़ का हम लोग गारमेंट्स में काम करते हैं, आना जाना 37 सेक्टर से होता है। सेक्टर 4 और ये सेक्टर 10 का तो बुरा ही हाल है। यहाँ तो हम लोग की ड्यूटी रोज़ छूट जाती है इस चक्कर में। और इतनी पानी भरे है, अभी देख लिए पूरा कपड़े गंदे हो गए, सब कुछ हो गए, ड्यूटी टाइम से नहीं जा पाता हूँ। और यही 1-2 साल से ऐसे हो रहा है, पहले तो ऐसे होता नहीं था, पहले भी तो सब थे और ऐसे परेशानी हम लोग को नहीं आती थी, लेकिन 1-2 साल से ऐसे हो रही है, बरसात में काफ़ी परेशानी होती ये प्रशासन कहीं ना कहीं चूक है, प्रशासन की ही चूक है जिसके वजह से ऐसे हो रहा है।
क्या लगता है किसकी लापरवाही है?
बरसात के बाद यहाँ हर साल और जब भी बरसात होती है मतलब आना जाना बंद हो जाता है। जो भी यहाँ पे दिन में जाते हैं ड्यूटी के लिए उनको बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है।
ड्यूटी पेशा वाले लोग को बहुत दिक्कत है।
प्लस कहीं भी आप चले जाओ, सेक्टर 10A चले जाइए, कादीपुर कम्युनिटी सेंटर चले जाइए, पटौदी रोड पे चले जाइए, ये सरकारी अस्पताल है। और यहाँ पे ये स्थिति है कि यहाँ देख रहे हैं स्कूल की गाड़ियाँ फंसी पड़ी है, लोगों का आना जाना सब बंद है। या तो आप इसमें तैर के जाइए, गुड़गांव में जब भी बरसात आती है तो आम आदमी को तो एक नाव लेना ही पड़ेगा, ताकि कोई सुविधा है ही नहीं। और हर साल मतलब प्रशासन ये बोलती है हमने ये वादे किए हैं, वो वादे किए हैं, और कुछ भी वादे पे लोग खड़े नहीं उतरते।
क्या लगता है लापरवाही किसकी है जिसमें जलभराव गुरुग्राम में होता है?
सर ये गुड़गांव प्रशासन की लापरवाही है और हर साल ऐसा होता है और कोई सुनवाई नहीं होती है। बरसात होती है 2 घंटे 3 दिन बाद फिर वही सिस्टम हो जाता है, फिर वो लोग शांत हो जाते हैं।
मैं जा रहा हूँ 37 सेक्टर 10 स्प्लेंडर मॉल।
तो कितनी
यहाँ पर काफ़ी पानी भरे पड़े हुए हैं। हमें यहाँ से जाना है इधर की तरफ, बहुत दूर जाना है। अभी 10-15 मिनट लगेगा अभी यहाँ से जाने में। मैं आया हूँ कृष्णा नगर गली नंबर 3 से।
जी, तो कितनी परेशानी होती है जल भराव से? क्या प्रशासन फेल है?
जी यहाँ पर तो यही देखता हूँ जो मतलब यहाँ का स्थिति, जितने बार मैं यहाँ पर साल भर हो गया मुझे यहाँ काम करते हुए, लेकिन इस रास्ते पे मैं हर एक बार बारिश के टाइम में ऐसे ही भरे पड़े पानी देखता हूँ।
2 घंटे हुई भारी बारिश से इलाके में बाढ़ जैसे हालात पैदा हो गए हैं। चारों ओर पानी ही पानी नजर आ रहा है। बहरहाल अब देखना होगा कि सरकार कब तक इस बरसाती पानी की निकासी करवा पाती है, ताकि लोगों की दिक्कतें कम हो सके। पंजाब केसरी टीवी के लिए गुरुग्राम से नीरज वशिष्ठ की रिपोर्ट।